अकेडमी में आपका स्वागत है। आज का सेशन है करंट अफेयर फिर से 30 अप्रैल, ठीक है। तो आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, निजी क्षेत्र के किस बैंक को वित्तीय वर्ष 2019-20 की चौथी तिमाही में एक हज़ार तीन सौ सत्तासी पॉइंट सात आठ करोड़ रुपए का घाटा हुआ? तो इसका सही उत्तर है एक्सिस बैंक, ठीक है। एक्सिस बैंक का क्या हुआ? घाटा हुआ है। निजी क्षेत्र के एक्सिस बैंक को वित्तीय वर्ष 2019-20 की चौथी तिमाही में एक हज़ार तीन सौ सत्तासी दशमलव सात आठ करोड़ रुपए घाटा हुआ, लेकिन बैंक की ग्रास एनपीए और नेट एनपीए के दौरान कमी आई है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। दूसरा, बॉलीवुड के किस एक्टर का हाल ही में बॉलीवुड के किस एक्टर का हाल ही में न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर से निधन हो गया? ये एक प्रकार का कैंसर है, ठीक है, जिसका नाम है, जो भी जिनका निधन हुआ है, इमरान खान, ठीक है। मैं थोड़ा लेट हूँ इसलिए आज ऋषि कपूर जी का भी निधन हो चुका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। असम राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना वायरस महामारी को कवर कर रहे पत्रकारों को कितने लाख रुपए का बीमा कवर देने की घोषणा की है? ठीक है, तो ये दोस्तों पचास लाख, ठीक है, पचास लाख, ठीक है। असम राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना वायरस महामारी को कवर कर रहे पत्रकारों को पचास लाख रुपए का बीमा कवर देने की घोषणा की है। सरकार ने कहा है कि सभी दिक्कतों के बावजूद अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाकर कोरोना वायरस महामारी को कवर कर रहे पत्रकार असली हीरो हैं, ठीक है। तो किस सरकार ने, तो असम सरकार पत्रकारों के लिए पचास लाख, यानी हर एक पत्रकार का बीमा होगा, जो कि अगर वो कोरोना वायरस से पीड़ित है फिर इसके बाद उसकी डेथ हो जाती है तो उसको पचास लाख रुपए उसकी फैमिली को डोनेट किए जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चौथा क्वेश्चन, एनटीपीसी ने एनटीपीसी ने हाल ही में कितने हाइड्रोजन ईंधन सेल आधारित बस और 10 इलेक्ट्रॉनिक कारों को लॉन्च की है? तो ठीक है, तो जो है यहाँ देखते हैं 10, ठीक है, गा नंबर सही ऑप्शन है। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, ठीक है, एनटीपीसी ये कंपनी है, ना कि रेलवे की कोई जॉब, ठीक है। एनटीपीसी ये क्या है, कंपनी है। मैंने आ, शायद 28 तारीख को के करंट अफेयर में भी यही बताया था।
हाँ तो एनटीपीसी का पूरा फुल नेम जो है क्या है? नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने हाल ही में नई दिल्ली और लेह, लेह एक शहर का नाम है, में 10 हाइड्रोजन ईंधन सेल आधारित बस और 10 इलेक्ट्रॉनिक कारों की लॉन्च की है। पर्यावरण अनुकूल इन बसों में हाइड्रोजन ईंधन आधारित सेल होता है, ठीक है। ये सरकार की पहल है जिससे कि ये जो ईंधन हमारा काफ़ी ज़्यादा लगता है, पेट्रोल डीजल ईटीसी, तो इससे प्रदूषण फैलता था, लेकिन अब इलेक्ट्रॉनिक कारों से ये सब नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रहा पांचवा क्वेश्चन ये, भारतीय मूल की डैश को आर्थिक सहयोग और विकास संगठन में अमेरिका का अगला दूत नियुक्त किसे कहा गया है, ठीक है, नियुक्त किसे किया गया है? तो यहाँ पर है मनीषा सिंह, ठीक है। मनीषा सिंह जो है भारतीय मूल की मनीषा सिंह को आर्थिक सहयोग और विकास संगठन में अमेरिका का अगला दूत नियुक्त किया गया है। मनीषा अभी विदेश विभाग में सहायक मंत्री हैं, ठीक है। सहायक मंत्री इस समय कौन है? मनीषा जी हैं विदेश विभाग में, ठीक है। छठा क्वेश्चन आता है, India ratings and research, India ratings and research ने अपने 2020-21 के आर्थिक विकास के अनुमान को घटाकर कितने फीसदी कर दिया है? ठीक है, तो कितने फीसदी कर दिया है, आइए देखते हैं। तो एक दशमलव नौ फीसदी कर दिया है। यह है क्या? इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने हाल ही में अपने 2020-2021 के आर्थिक विकास के अनुमान को छः तीन दशमलव छः फीसदी घटाकर एक दशमलव नौ फीसदी कर दिया है, जो कि घटकर पिछले उनतीस वर्षों से सबसे कम वृद्धि होगी, ठीक है। आगे आते हैं सातवां क्वेश्चन, रूस में कोरोना के नौ तीन जीरो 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 यानी तिरानवे हजार केस होने पर अब लॉकडाउन को बढ़ाकर कब तक कर दिया गया? ठीक है, तो ग्यारह मई तक कर दिया गया है। रूस में कोरोना के तिरानवे हजार केस होने पर अब तक लॉकडाउन बढ़ाकर ग्यारह मई तक कर दिया गया है। साथ ही रूस में कोरोना से आठ सौ सड़सठ लोगों की मौत हो चुकी है, जिसके चलते लोगों की सुरक्षा के मद्देनज़र non working not working period को 11 मई तक बढ़ा दिया गया है। वहाँ पर 11 मई तक कुछ भी नहीं खुलेगा, जिस टाइप से अभी अपने इंडिया में है, लेकिन लोगों को मानना नहीं होता। वहाँ की सरकार थोड़ा कड़क है तो वहाँ मान रही है और कंट्रोलिंग पे है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आते हैं, कोरोना वायरस ने सार्वजनिक प्रभावित होने वाले टॉप 20 देशों में भारत कौन से स्थान पे है?
ठीक है, तो सोलहवें स्थान पर कोरोना वायरस से सर्वाधिक प्रभावित होने वाला टॉप 20 देशों में भारत सोलहवें स्थान पर है। इस सूची में पहले स्थान पर अमेरिका है, जहां पर सबसे अधिक लोग इससे प्रभावित हुए हैं, फिर Spain, Italy, France, Germany and Britain. ठीक है, अब आते हैं अगला क्वेश्चन। 30 अप्रैल को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो 30 अप्रैल को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस मनाया जाता है, जिससे शुरुआत सबसे पहले 30 अप्रैल 2016 को यूनेस्को ने इसे वाशिंगटन डीसी में की थी। इस दिवस जैज विभिन्न बाधाओं को तोड़कर आपसी समझ और सहिष्णुता के लिए अवसर पैदा करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। खिलाड़ी और कोच के तौर पर रणजी ट्रॉफी जीतने वाले अरुण कुमार को कितने वर्ष के लिए अमेरिकी क्रिकेट टीम का हेड कोच नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो कितने, तो दो वर्षों के लिए किया गया। आइए देखते जानते हैं। तो खिलाड़ी और कोच के तौर पर रणजी ट्रॉफी जीतने वाले अरुण कुमार को दो वर्ष के लिए अमेरिकी क्रिकेट टीम का हेड कोच नियुक्त किया गया है। साथ ही वे हैदराबाद और पांडिचेरी क्रिकेट टीम के भी कोच रह चुके हैं। ठीक है, आज के समाप्त, सिर्फ दस क्वेश्चन, इनको याद कीजिए। अगर आपको समझ में आया प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। धन्यवाद।